नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं अभी कल परसों जिया खान की स्टोरी पढ़ रहा था। शुरू से लेके उसकी death तक की जो स्टोरी है, जो पूरी कहानी है, वो पढ़ रहा था इंटरनेट पे। और आप यकीन नहीं करेंगे, मैं हैरान रह गया ये देखकर कि जिया खान और सुशांत सिंह राजपूत की लाइफ से लेकर career और death में इतनी सारी सिमिलरिटीज़ हैं। मतलब कैसे इन दोनों की ज़िंदगी चल रही थी, कैसे इनका career चल रहा था, फिर कैसे अचानक से इन दोनों की मौत हो जाती है और कैसे इन दोनों के मर्डर या सुसाइड में दोनों के लवर्स का नाम आता है। आज इसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे कि सुशांत सिंह राजपूत और जिया खान की मौत कैसे एक दूसरे से आपस में इनडायरेक्टली जुड़ी हुई है। ये देखिए, ये दो पिक्स हैं, एक सूरज पांचोली की और दूसरी rhea chakraborty की। सूरज पांचोली की ये उस वक्त की पिक है जब जिया खान की death हो गई थी और उसके घर पे गया था ये, उसके मातम में। और दूसरी जो पिक है दूसरी तरफ, ये रिया की उस समय की पिक है जब रिया पोस्टमार्टम हाउस से बाहर आ रही थी। सॉरी बाबू वाला जो incident हुआ था, सॉरी बाबू कह के जब बाहर आ रही थी, ये उस समय की पिक है। दोनों की पिक को गौर से देखिए कि दोनों की आंखों में ना आंसू है, ना चेहरे पर दुख है, ना शर्म है। जबकि सूरज पांचोली के साथ में रिया भी मीडिया में गला फाड़ फाड़ के चिल बयान देते थे कि ये सच्चा प्यार करते हैं। मतलब ऐसा कैसे पॉसिबल है कि अपने प्यार की death हो जाए और आंखों में एक आंसू तक ना आए? आंसू छोड़ो यार, चेहरे पर दुख की एक लकीर तक ना आए, कैसे पॉसिबल है ये? एक तरफ तो जिया खान जो है अपनी death से दो तीन महीने पहले बयान दे रही देती थी कि वो सूरज पांचोली के साथ में शादी करने वाली है। दूसरी तरफ अगर rhea chakraborty को देखा जाए तो ये भी बयान देती थी कि सुशांत से शादी करने वाली है। और फिर अचानक से क्या होता है कि सुशांत और जिया खान अपनी अपनी शादी से ठीक पहले सुसाइड कर लेते हैं। मतलब मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि लोग ये अपनी शादी के लिए इतना एक्साइटमेंट में थे, इतना एक्साइटेड थे और अचानक से सुसाइड क्यों कर ली इन दोनों ने। एक और सिमिलरिटी सुशांत और जिया के केस में है कि दोनों के डिप्रेशन की कहानी मीडिया में दोनों के लवर्स ने फैलाई, यानी सुशांत के लिए रिया ने और जिया खान के लिए सूरज ने। जबकि इन दोनों ने ही मीडिया को बताया कि सुशांत और जिया की सुशांत और जिया को आवाज़ें सुनाई देती थी, चीज़ें दिखाई देती थी, ये होता था वो होता था, इलाज ठीक से नहीं करवा रहे थे या दवाई छोड़ दी थी। ये जितनी भी बातें थी, सारी की सारी बातें सुशांत की सुशांत के लिए रिया ने और जिया खान के लिए सूरज पांचोली ने मीडिया में फैलाई थी। इसके अलावा दोनों जो कपल थे, यानी रिया और सुशांत, सूरज और जिया, ये दोनों ही कपल जो है लिव इन में एक साथ रहे थे, दोनों अपने अपने पार्टनर्स के साथ में। और इनके साथ में ये दोनों लोग बेकार थे, rhea chakraborty और सुशा सॉरी सूरज पांचोली, ये दोनों लोग बेकार थे। वो दोनों लोग हिट थे, अपने अपने काम पे बहुत अच्छे से जा रहे थे और दोनों ही लोग अपने अपने पार्टनर पर पूरी तरह से निर्भर थे। रिया का तो सभी को पता है कि कैसे उसने सुशांत की दौलत को पूरा सफाचट कर दिया, और ऐसे ही सूरज ने जिया खान के साथ किया था। महंगे महंगे गिफ्ट लेता था, घूमने जाते थे तो जिया खान का जिया खान सारा खर्चा उठाती थी। तो जितनी भी सारा जिया खान पे दौलत थी, जितना भी उसने दो तीन फिल्मों से कमाया था, वो सारा सूरज पांचोली ने पूरा बराबर कर दिया था। एक और बात है जो दोनों में similar है, यानी सुशांत और जिया में, आ, वो ये कि दोनों लोग जो है इंडस्ट्री छोड़ने का प्लान कर रहे थे। यानी दोनों ने अपने बयान दिया था कि मौत से कुछ दिन पहले सुशांत ने जो बयान दिया था इंडस्ट्री छोड़ने का, वो 2019 में बयान दिया था कि वो खेती करना चाहता है और फिल्मों से दूर कुछ अलग करना चाहता है और इंडस्ट्री को छोड़ना चाहता है, छोड़ने का प्लान कर रहा है। इसी तरह जिया खान ने भी एक बयान दिया था अपनी मौत से पहले कि वो इंडस्ट्री को छोड़ना चाहती है और क्या है, लंदन में किसी यूनिवर्सिटी से कोई कोर्स करना चाहती है, यानी वो अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहती थी। और इसके लिए बाकायदा जिया खान ने लंदन की किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन भी ले लिया था। कोर्स का नाम तो नहीं पता, लेकिन इतना कंफर्म है कि जिया खान ने जो है लंदन में अपनी पढ़ाई के लिए पढ़ाई के लिए जाना चाहती थी और पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहती थी। इसके अलावा सूरज और रिया ने जिया और सुशांत को अपनी अपनी कैद में रखा, अपने कंट्रोल में रखा, ब्लैकमेल किया और यहाँ तक कि दोनों लोग ने, सूरज और रिया ने अपने अपने लवर्स को मारते पीटते भी थे। सूरज पांचोली जिया जिया खान को मारता पीटता था, ये तो सभी को पता है, लेकिन कई रिपोर्ट में रिया और शौविक के द्वारा भी सुशांत को मारने पीटने की बात सामने आई है। तो यहाँ पर ये दोनों में सिमिलरिटी कहीं ना कहीं, चाहे मीडिया के अफवाहों में कह लो या मीडिया की खबरों में कह लो, सिमिलरिटी है। साथ में दोनों ही लोग अपने अपने पार्टनर्स को चोरी छिपे ड्रग्स देते थे, फैमिली से मिलने नहीं देते थे, फैमिली से दूर रखते थे, साथ में यार दोस्तों तक से भी दूर कर दिया। तो ये इतनी सारी बातें हैं जो दोनों लोगों में कॉमन है, दोनों लोगों में similar है और ये सुशांत और जिया दोनों के साथ हुआ था। क्या होता है कि ये जो क्रिमिनल माइंड होता है ना, ये इन लोगों की पहचान होती है। जो इंसान अपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को काबू में रखना चाहता है, जो अपने उन गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को कंट्रोल में रखना चाहता है, तो वो सबसे पहले क्या करता है कि उसके यार दोस्तों को दूर कर देगा, उसके परिवार को दूर कर देगा, ताकि अपने खुराफाती दिमाग की जो चालें हैं वो सही से चल पाए और अपने तरीके से सामने वाले को हैंडल करे, अपने तरीके से सामने वाले को कंट्रोल करे और उसकी कोई हेल्प ना कर पाए। ये खुराफाती माइंड होता है, क्रिमिनल माइंड बोलते हैं जिसको। इसके अलावा दोनों ही केस में एक कॉमन फैक्टर है, सलमान खान। जिया खान के केस में तो जहां सलमान खान ने सूरज को बाहर निकाला, मतलब पुलिस को ख़रीदा, सीबीआई को ख़रीदा, कोर्ट से जमानत दिलवाई, सारा काम जो है वो सलमान खान ने ही सूरज के लिए किया था। और वही काम सलमान खान ने सुशांत और सूरज की लड़ाई में किया। जब सूरज और सुशांत की लड़ाई हुई तो सलमान खान ने सूरज को फेवर किया और सलमान खान ने सुशांत को बर्बाद करने की में कोई कसर नहीं छोड़ी, सिर्फ इसलिए कि उसने सुशांत ने जो है सूरज से पंगा किया था। अब ये बात तो हम सबको पता है कि सलमान सूरज को सपोर्ट करता है, लेकिन सलमान खान सूरज पांचोली को सपोर्ट करता क्यों है, ये बहुत बड़ा सवाल है। और ये मीडिया में आज तक हमेशा बताते हैं कि सपोर्ट करता है, सपोर्ट करता है, लेकिन क्यों सपोर्ट करता है ये आज तक किसी ने नहीं बताया। यार आज के मतलबी युग में कोई फ्री में किसी को एक गिलास पानी नहीं पिलाता, और सलमान खान जैसा सुअर क्यों सूरज पर इस कदर मेहरबान है कि उसके लिए हर काम करता है, उसको हर जगह सपोर्ट करता है, चाहे अच्छा हो बुरा हो, हर जगह फेवर करता है। ये एक बहुत बड़ा राज है। और सच बताऊं तो यार मुझे भी ना कभी-कभी लगता है कि सूरज जो है आदित्य पंचोली का नहीं, सलमान खान की नाजायज़ औलाद है। और ये हो सकता है, इसमें कोई शॉकिंग वाली बात भी नहीं है। ये देखिए, ये, ये भी एक वायरल वीडियो थी और आपने भी इस वीडियो को देखा होगा। और ये उस समय की वीडियो है जब जिया खान सिर्फ 16 साल की थी, यानी वो नाबालिग थी। यहाँ पर महेश भट्ट भी दोनों केसेस में जो है कॉमन फैक्टर है। ये जो वीडियो है ये उस समय की है जब जिया खान फिल्मों में आना चाहती थी, यानी नाबालिग थी और फिल्मों में आने का मूड कर रही थी, अब फिल्मों में आने का प्लान कर रही थी। और भट्ट कैंप में भी जिया खान ने कुछ समय गुजारा था स्टार्टिंग में, अपने शुरुआती दिनों में। तो उस समय पे क्या था कि महेश भट्ट की अश्लील हरकतों से या कोई और रीज़न रहा हो, लेकिन जिया खान ने जल्दी ही अपने आप को महेश भट्ट से दूर कर लिया था। और शायद जिया खान जो है इस ठरकी बुड्ढे की नीयत को भांप गई थी, इस वजह से जिया खान ने महेश भट्ट कैंप की एक भी फिल्म नहीं की और सारी की सारी फिल्में उसने अपनी बाहर के जो कैंप की की थी। यानी उसने टोटल 3 फिल्में की थी, एक थी निशब्द, दूसरी गजनी और हाउसफुल। निशब्द जो है वो राम गोपाल वर्मा की फिल्म थी और गजनी ए आर मुरुगदास थी जो साउथ के हैं, और तीसरी हाउसफुल तो साजिद खान की थी ही। तो ये यहाँ पर कॉमन चीज़ ये है कि जिया खान ने महेश भट्ट की फिल्म ठुकराई। इसके अलावा सुशांत ने भी महेश भट्ट की फिल्म जो है सड़क टू ठुकराई थी। ये ठरकी बुड्ढा कितना भी गला फाड़ फाड़ के चीखे कि इसने सुशांत को फिल्म ऑफर नहीं की थी, लेकिन सच्चाई यही है कि सुशांत को सड़क टू ऑफर की गई थी और उसने महेश भट्ट को फिल्म, महेश भट्ट की फिल्म को मना कर दिया था करने से। यहाँ पर दोनों केस में एक और ये भी समानता है कि रिया भी महेश भट्ट की चेली थी, ये तो आज भी है, और कई आ, किसी टाइम पे जिया भी किसी आ, समय पर जो है महेश भट्ट के चंगुल में थी। तो कहीं ना कहीं महेश भट्ट को इस बात की जलन भी थी कि इसके मुंह का निवाला छीन गया और सुशांत व जिया की लाइफ को बर्बाद करने में कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इस ठरकी बुड्ढे का पूरा पूरा हाथ है। सुशांत और जिया खान के आ, केस में एक कॉमन फैक्टर है आमिर खान। अब ये कैसे इन्वॉल्व है वो भी मैं बताता हूँ। एक तो सुशांत जिस घर में रहता था, वो जिस घर में सुशांत की मौत हुई थी वो आमिर खान के अंकल का घर है। खैर ये एक अलग चीज़ है। दूसरा पॉइंट है कि सुशांत और जिया दोनों ने ही आमिर खान की फिल्म में साइड रोल किया था।
गजनी फिल्म अगर आपको याद हो तो उसमें जिया ने साइड रोल किया था और मुख्य किरदार में थी आसिन, औसिन आसिन जो है। और पीके मूवी में सुशांत ने एक साइड रोल किया था, बहुत छोटा सा रोल था। हालांकि इस बात से दोनों की मौत में कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन दोनों की लाइफ में आमिर का रोल सेम है। लेकिन इनडायरेक्टली आमिर जो है आदित्य ठाकरे के सपोर्ट में है, आ, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि शिवसेना और आमिर खान का बहुत ज़बरदस्त याराना है। और आपको याद हो तो आ, आमिर ने सुशांत के मरने पर एक भी ट्वीट नहीं किया, यानी जैसे लिख देते हैं ना आर आई पी सुशांत या सुशांत के लिए कुछ भी कोई वर्ड, जबकि साइड रोल ही सही इसकी मूवी में sushant singh rajput ने काम किया था। तो कहीं ना कहीं ये तो फिक्स है कि आमिर खान के माइंड में या दिल में कुछ ना कुछ था आदित्य ठाकरे के लिए, जो इसने सुशांत के लिए एक भी ट्वीट नहीं किया। इसके अलावा एक सिमिलरिटी ये भी है कि दोनों की बहनें, यानी sushant singh rajput की बहन और जिया खान की बहन, जिस दिन इन दोनों की डेथ हुई इनसे मिलने आने वाली थी। यानी सुशांत की बहन मीतू जो है वो सुशांत के घर आने वाली थी जिस दिन चौदह जून को, और जिया खान की बहन लंदन से आने वाली थी उसी दिन जिस दिन जिया खान की डेथ हुई। तो इसके अलावा दोनों के मरने के बाद जो है दोनों को ही, दोनों की डेड बॉडी को सीधे कूपर हॉस्पिटल ले जाया गया। ये भी एक बड़ा सवाल है कि बहुत कॉमन फैक्टर है, जिया खान की डेथ के बाद भी उसको कूपर हॉस्पिटल ले जाया गया, प्लस जो है सुशांत की डेथ के बाद भी इसको कूपर हॉस्पिटल हॉस्पिटल ले जाया गया। वैसे बॉलीवुड में कोई कहीं भी सुसाइड करे ये कूपर हॉस्पिटल ही लेके जाते हैं। मैं इस चीज़ पे भी एक थोड़ा सा रिसर्च कर रहा हूँ और जल्दी कोई एक वीडियो बनाऊँगा इसके ऊपर भी, और कि कूपर हॉस्पिटल की जो क्या है उसमें खासियत क्या है। sushant singh rajput और जिया खान की मौत का जिन पर आरोप लगा था, यानी सूरज पांचोली और रिया, ये दोनों ही, इन दोनों में एक चीज़ कॉमन है कि दोनों ही ड्रग एडिक्ट हैं। और सूरज की बहन तो जो सूरज की बहन है वो भी ड्रग एडिक्ट है, उस पर तो केस भी हो चुका है एक ड्रग्स के, ड्रग्स से रिलेटेड। इधर रिया का जो भाई है इसका भी नाम आ रहा है ड्रग केस में। एक और भी कॉमन चीज़ है कि दोनों केसों में रिया ने सॉरी बाबू बोला था, ये तो हम सबको पता है, लेकिन सूरज ने भी जिया वाले केस में, जिया वाले केस में एक कार्ड लिख के, कार्ड के जरिए जिया को सॉरी बोला था। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आ रहा है, और इसमें आप गौर से देखिए नीचे सूरज लिखा हुआ है, बीच में सॉरी लिखा हुआ है, सॉरी लवर्स या क्या सॉरी करके लिखा हुआ है। कुछ बहुत धुंधला सा हो रहा है थोड़ा, कार्ड जो है क्लियर नहीं है, बट इसमें सॉरी क्लियर दिख रहा है और नीचे सूरज का नाम भी क्लियर दिख रहा है। तो ये भी फैक्टर दोनों ही केस में कॉमन है। अब आप जो पिक देख रहे हैं ये चार पिक्स हैं, दो पिक्स ऊपर हैं, दो पिक्स नीचे हैं। ऊपर की जो दो पिक्स हैं वो सुशांत की है और नीचे की जो पिक्स है वो जिया खान की है। ये उन दोनों के गर्दन के निशान हैं, दोनों लोगों के गर्दन के निशान जो फांसी पर लटक के मरने वाले नहीं थे। तो इन दोनों ही निशानों में सिमिलरिटी क्या है कि दोनों निशान थे, सेम निशान थे।
बिल्कुल गर्दन के बीचों बीच निशान में निशान थे ये। और जैसे आपने सुशांत का तो देखा ही था, सुशांत की जो पिक्स थी वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, तो ऐसे ही जिया खान के भी गर्दन पे निशान था, बिल्कुल उसके बीचों बीच निशान था। वो जो एक सुसाइड वाला होता है ना कि ऊपर वी शेप में, वी शेप वाला ना तो सुशांत के था ना ही वो जिया खान की गर्दन पे था। दूसरी चीज़ कि दोनों की बॉडी पर चोट के निशान थे, sushant singh rajput के भी और जिया खान के भी, खरोंचने के भी निशान थे दोनों की बॉडी पे। और साथ में उन दोनों को जो केस था, दोनों की बॉडी को देख के लग रहा था, दोनों की बॉडी को ही सुसाइड बताया गया, जबकि दोनों की ही बॉडी सुसाइड लग ही नहीं रही थी देखने से। सुशांत का केस तो मीडिया में आ गया क्योंकि सब लोग जो है आज की डेट में सोशल मीडिया पे अवेयर हैं, तो सभी ने एक सुर में आवाज़ उठा दी। लेकिन जिया के टाइम पे क्या हुआ था कि जिया के टाइम पे सोशल मीडिया में लोग इतने एक्टिव नहीं थे, तो वो केस कब आया और कब उसको आसानी से छिपा दिया गया पता ही नहीं चला। दोनों केस में एक और चीज़ सेम है कि दोनों की मौत के दिन के जो फुटेज थे, कैमरे के जो फुटेज थे घर के, उनकी बिल्डिंग के, वो दोनों ही गायब कर दिए गए। यानी ना तो सुशांत के फुटेज हमें देखने को मिले और ना ही जिया खान के फुटेज देखने को मिले। लेकिन सुशांत के केस में जो है हमें ये फ़ायदा हो गया कि मीडिया के द्वारा कुछ फुटेज हमें मिल गए थे, लेकिन जिया खान के मामले में ऐसा नहीं था। वैसे मुझे बड़ी मुश्किल से जिया खान के केस का एक फुटेज मिला है, उसमें आदित्य पांचोली रात को ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पे, आप ध्यान से सुनना, आदित्य पांचोली ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पे जिया खान के घर जाता है और वापस आता है। उसके साथ एक और आदमी है जो अलग है, मतलब आदित्य पांचोली के साथ नहीं दिखाई देता बट अलग है, जो कई जगह दिख रहा है। और आप ये जो फोटो है स्क्रीन पे, आप इसमें देखिए, ये जो गंजा सा है ना, कैमरे के फुटेज में देखिए कि ये कैमरे की फुटेज में भी है, सूरज पांचोली के साथ भी है, आदित्य पांचोली के साथ में भी है। लेकिन आ, क्या कर सकते हैं, चाहे सबूत कितने भी हो, फुटेज कितने भी हो, जब सीबीआई ही खरीद ली गई थी तो फुटेज और सबूत जो है वो कोई मायने नहीं रखते हैं।
इसके अलावा दोनों की मौत के बाद, यानी सुशांत और जिया खान की मौत के बाद सपने में आने की बात भी दोनों केस में हुई। पहले पहले रिया को देख लो।
सुशांत ने बताया मुझे। सुशांत मेरे सपने में आया था और काफी लोगों के सपने में आ रहे हैं आजकल जो उसे कभी जानते भी नहीं थे। और उसने बोला कि तुम्हें स्पीक द ट्रूथ, जाके सबको बोलो तुम क्या हो, हमारा रिश्ता क्या था और क्या है।
ये देखा कैसे बता रही है कि इसके सपने में सुशांत आया था। अब ये स्क्रीन पे जो पोस्ट आप देख रहे हैं इसमें लिखा है कि सूरज पांचोली की माँ के सपने में जिया खान आई थी और उसने कहा था स्पीक द ट्रुथ। मतलब ये सही है कि पहले किसी इंसान को मार दो फिर उल्टा वो अपने कातिल या कातिल की माँ के सपने में आ जाता है। इतना झूठ, इतना पाखंड सिर्फ इसलिए है कि इनके पास पैसा है, पावर है और बड़े नेताओं का सपोर्ट है। वरना एक आम आदमी रेड लाइट क्रॉस कर दे तो उसे छः महीने की जेल हो जाती है। ये हमारे देश का संविधान है। खैर गाइज, ये थी कुछ बातें जो सुशांत और जिया के केस में similar थी। और जब मैंने जिया और सुशांत का केस, सॉरी जिया का जब केस पढ़ा तो मुझे लग रहा था कि मुझे इस पे video बनानी चाहिए, क्योंकि इसमें ना मैक्सिमम पॉइंट्स जो है वो similar हैं। वही पॉइंट्स जो है जो मैंने बताए थे वो सुशांत के केस में भी हुए और वही पॉइंट जो है जिया खान के भी केस में हुए। तो मुझे लगा कि मुझे अपने जो छोटा सा मेरा परिवार है यूट्यूब का उसे बताना चाहिए। और खैर आपका बहुत बहुत धन्यवाद video देखने के लिए। अभी के लिए जय हिंद।